आज हम बनाएंगे बहुत ही इजी वे में मलाई केक कभी कभी मन करता है कि हम अपने बचों को अपने हाग से बनाया हुआ कोई केक या कोई बेस्ट्री या कोई मॉफिन्स खिलाएं तो यह आज का सेशन आप ही लोगों के लिए हैं मैं आज कुछ बेकिंग करने वाली हो जाने के विए इसी से मेजर करके हम यहां पर रख रहे हैं 240 मलाई ले लिए घर की मलाई हमने यहां पर लिये फुल-फैट-cr immigrants आपके पास फुल-फैट- प्रिया आपके पास तो आपके असे तो आप उससे घर की मलाई ले सकते हैं हम इसमें अट करने जा रहे हैं 100 ग्राम और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसी में आड़ करेंगे सेमोलीना के यह चाहे सूजी के यह सूजी इसमें हम डाल रहे हैं तक्रिबन असी ग्नाम और अब हम इसको और पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे सूजी की टेंडेंसी यह होती है कि वह पानी पीती है सोपती है पानी तो इसलिए हम पहले सूजी इसमें डाल रहे हैं जिससे की सूजी अच्छे से पूल जाए अब हम इसको 100 ड्राम मैदा ले रहे हैं इसी में हम वन टीएसपी बेकिंग पाउडर वन हाफ टीएसपी हम यहां पे बेक्टू सोडा और इसको सीव कर लेंगे अच्छे से सीव करना बैकिंग में बहुत ज़रूरी होता है इसमें हमारा Curry Pur A Red में में मिक्स कर दिया अब इसको फोल करेंगे कि सबसे बेसिक डेप्ट यह होता है कि इसको हम बहूट Ăच् physicist पूद्ली फोल्ड करते हैं आप कोई भी बी इसको कट करिए और फोल्ड करिए कट करिए और फोल्ड कर ये बस इसमें और पुछ किरो कर चांज नहीं है या देख सकते हैं यह पूरा अच्छे से महरा मिक्षर रेडी हो गया है हम इसमें आड करने जा रहे है वैलिलाइस तूटी-फूटी चॉप किये हुए नट्स बदाम हो गया काजू हो गया और अब हम फिर इसे मिक्स करेंगे और अच्छा सा एक स्टर देंगे और अब हम इसमें आड करने जा रहे हैं 60 ml मिल्क अब आप देख सकते हैं कि यह हमारा एक स्पूद बैटल बन गया है अब हम कोई भी एक बेकिंग मोल्ड ले लेंगे हमने इसमें बटर पेपर लगा दिया है थोड़ा सा पैन को ग्रीज करके अब हम इसमें पूरा पोर कर लेंगे अब इसे हम बेकिंग के लिए लगा देंगे इसके उपर से थोड़ा सा हम गानिश करेंगे चॉप नट से राखी है तो आप भी चाहेंगे कि हम इसको बनाए तो बहुत पी सुंगर तरीके पे बनाए यह तो पूरी मलाइट केक के लिए जो मिक्षर बैटल है वो रेडी हो अब हम इंतिजार करेंगे 20 मिनेश तर कुछ चाइ कॉफी के साथ पिर हम आते हैं अपने मलाइग केक को लेकर के एकदम क्लीन है इसका मतलब यह अब हो चुका है और हम इसको निकाल लेंगे फटा फट करेंगे बहुत गरम है और मुझे खुष्पी में बहुत अच्छी आ रही है आप देख सकते हैं इसका कलर इसका टेक्शर अभी इसको हम कूलिंग जाट पे रख देंगे जिससे कि यह ठंडा हो जाए फिर हम इसको कट करेंगे और फिर उसकी प्रेटिंग करेंगे अब बिदेखें कितने इजली यह निकल आया है यह मारा सूजी मलाई केक रेडी है आप लोगों के लिए आप भी अपने गरम में बनाएगा जरूर और जोगी अभी गरम है इससे लिए हम अभी इसको कट नहीं कर रहे हैं और इसको फोई देंगे और इसको कट करेंगे और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो आप भी लाइक कमेंट शेयर तो जरूर कीजिएगा और मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तर के लिए देखते रहे हैं शेफ रितु जास्वाल थाइक यू सो मच